प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चक्रवात बिपरजॉय से निपटने के लिए आज एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की। श्री मोदी ने केंद्र सरकार के मंत्रालयों और एजेंसियों के साथ गुजरात की तैयारियों की भी समीक्षा की। प्रधानमंत्री ने संवेदनशील स्थानों में रहने वाले लोगों को सुरक्षित रूप से निकालने के लिए वरिष्ठ अधिकारियों को निर्देश दिया। श्री मोदी ने बिजली, दूरसंचार, स्वास्थ्य, पेयजल जैसी सभी आवश्यक सेवाओं के रखरखाव को सुनिश्चित करने और नुकसान की स्थिति में उन्हें तुरंत बहाल करने को भी कहा है। प्रधानमंत्री ने मवेशियों की सुरक्षा भी सुनिश्चित करने और नियंत्रण कक्षों को चौबीसों घंटे काम करने का निर्देश दिया। बैठक के दौरान मौसम विभाग ने सूचित किया कि चक्रवात बिपरजॉय बृहस्पतिवार की दोपहर तक गुजरात के मांडवी और पाकिस्तान के कराची के बीच गुजरात के जखाऊ बंदरगाह के पास सौराष्ट्र और कच्छ को पार करने की उम्मीद है। इसमें हवा लगातार 125 से 135 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी और अधिकतम 145 किलोमीटर प्रति घंटे तक चल सकती है। इससे बुधवार और बृहस्पतिवार को गुजरात के तटीय जिलों में भारी वर्षा होने की संभावना है। बैठक में प्रधानमंत्री को बताया गया कि गृह मंत्रालय चौबीसों घंटे स्थिति की समीक्षा कर रहा है और आपदा राहत दल, सेना, नौसेना और तट रक्षक बल के चिकित्सा दल भी तैयार हैं। इस उच्च स्तरीय बैठक में प्रधानमंत्री के साथ गृह मंत्री अमित शाह, प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव, कैबिनेट सचिव और अन्य वरिष्ठ अधिकारी शामिल हुए।